Hello learners, Maths Tube Learning channel में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है what is a triangle, what are congruent triangles और interior and exterior points of a triangle. Hello learners, आज हम इस वीडियो में मैथ्स का ज्योमेट्री का पार्ट करेंगे और इस पार्ट में हम जानेंगे कि what is a triangle, triangle किसे कहते हैं, what are congruent triangles, congruent triangles क्या होते हैं और interior and exterior points of a triangle, ये सब क्या होते हैं आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे। लर्नर्स, अगर आप चाहते हैं कि सेकेंडरी मैथमेटिक्स से रिलेटेड कोई भी टॉपिक पर हम वीडियो बनाएं तो आप हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल Maths Tube Learning को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। हम सबसे पहले तीन पॉइंट्स लेंगे, पॉइंट ए, पॉइंट बी और पॉइंट सी। अब हम चाहेंगे कि अब इन तीनों पॉइंट्स को हम एक स्ट्रेट लाइन से जोड़ें। तो हमने पॉइंट ए और पॉइंट बी को एक साथ जोड़ा और पॉइंट बी और पॉइंट सी को एक साथ जोड़ा। तो हम ये देख सकते हैं कि ए, बी और सी तीनों पॉइंट्स एक ही लाइन पर लाई करते हैं। इस तरह के पॉइंट्स को हम कहते हैं कोलीनियर पॉइंट्स। कोलीनियर पॉइंट्स यानी कि A, B and C are collinear points. अब हमने क्या किया है कि पॉइंट बी को यहाँ से मूव करके ऊपर दे दिया है। तो क्या ए, बी और सी एक ही लाइन से ज्वाइन हो सकते हैं? आंसर है नहीं। ए और सी एक ही पॉइंट, एक ही लाइन पे लाई करते हैं। अब हम ए और बी को ज्वाइन करते हैं, ये हुआ एक और लाइन, और पॉइंट बी और सी को हम ज्वाइन करते हैं, ये हुई और एक लाइन। तो अब हम देख सकते हैं कि ए, बी और सी एक शेप बना रहे हैं, ऐसा शेप। इस शेप को हम ट्रायंगल कहते हैं और ए, बी और सी को हम कहते हैं नॉन कोलिनियर पॉइंट्स। ट्रायंगल का डेफिनेशन है, ट्रायंगल का डेफिनेशन है let A, B, C be three non collinear points. जैसे हम डायग्राम में यहाँ पे देख सकते हैं A, B, C are three non collinear points. Then the figure formed by the three line segments A B, B C and C A is called a triangle. अब आइए ट्रायंगल के बारे में और एक्स्ट्रा जानते हैं।
एक triangle को डिनोट हम करते हैं इस तरह के सिंबल से। A triangle, a triangle A B C has, अब हम ये वाला एग्जाम्पल लेंगे, ये वाला figure A B C triangle है। अ triangle ए बी सी, हम क्या करते हैं, triangle का सिंबल देते हैं और फिर ए बी सी जो उसके तीन पॉइंट्स हैं जिन्हें हम वर्टिसेस कहते हैं, ए बी सी को हम कहेंगे वर्टिसेस ऑफ अ triangle. अब हम कहेंगे a triangle A B C has three sides, A B, B C and C A. So any triangle has three sides, A B, B C and C A. और इसमें तीन एंगल्स होते हैं। कौन से एंगल्स? ए बी सी, ये angle, B A C, B A C ये angle and A C B, A C B, so ये एंगल। सो एक triangle में तीन साइड्स होते हैं, ये, ये और ये। तीन एंगल्स होते हैं ए बी एंड सी, और तीन वर्टिसेस होते हैं जो तीन को नॉन कोलिनियर पॉइंट से जो वो triangle बना है उन्हें हम वर्टिसेस ऑफ द triangle कहते हैं। हमें जो triangle में और एक चीज़ जाननी है वो है in triangle A B C, A जो वर्टेक्स है this is the opposite vertex of side B C, यानी A is the vertex opposite to side B C, B is the vertex opposite side C A and C is the vertex opposite side A B. आइए अब हम जानते हैं कि congruent triangles किसे कहते हैं। हमने यहाँ दो triangles लिए हैं, triangles ए बी सी और triangles डी ई एफ। इसमें हमें ये जानना है कि अगर ये दोनों congruent triangles होते हैं तो क्या होगा, कौन से कंडीशन सेटिस्फाई होंगे। अभी triangles में अगर एक साइड और एक साइड की लेंथ सेम है तो हम उन्हें सिंगल लाइन से ऐसे काट के डिनोट करते हैं। इसका मतलब है A B length is the same as D E length. फिर अगर A C is the same as D F तो हम उसे डिनोट करते हैं ऐसे दो लाइंस क्रॉस करके। और अगर B C is the same as E F तो हम उसे थ्री लाइंस काट के डिनोट करेंगे, यानी कि ये दोनों लाइंस की लेंथ सेम है।
ये समझ में आ गई। अब हम जाते हैं एंगल्स के तरफ। अगर दो एंगल सेम होते हैं इन अ triangle तो हम उन्हें कैसे डिनोट करते हैं। सपोज बी ए सी ये वाली एंगल और ई डी एफ ये एंगल सेम है तो हम उन्हें ऐसे सिंगल लाइन से डिनोट करेंगे। अगर एंगल ए बी सी ये वाली सेम एज एंगल ई, उसे हम ऐसे करेंगे। और अगर angle C is the same as angle F तो हम उसे तीन लाइन से डिनोट करते हैं। तो अगर हमारे दो कोई भी triangles में ये सब कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए, लेंथ्स सेम होते हैं, एंगल्स सेम होते हैं, corresponding angles and corresponding side lengths, तो उन दोनों triangles को हम congruent triangles कहते हैं। तो हमने यहाँ congruent triangles का डेफिनेशन लिखा है, चलिए इसे एक बार पढ़ लेते हैं। Congruent triangles. Two triangles are said to be congruent if every angle of one is equal to the corresponding angle of another. ये हमने देखा था, एंगल्स, corresponding angles similar रहेंगे and every side of one is equal to the corresponding side of another. ये हमारी डेफिनेशन है। आइए फिर से हम वो एक, एक बार एग्जांपल देख के समझ लें कि congruent triangles क्या होते हैं। हमने ये दो triangles बनाए हैं, triangle A B C and triangle D E F. Now A B C triangle and triangle D E F are said to be congruent triangles if A B equal to D E, B C equal to E F, A C equal to D F, and the corresponding angles are same. A is the same as angle D, angle B is the same as angle E, and angle C is the same as angle F. So, अगर हमारे ये छह कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए, then ABC is congruent to triangle DEF. हमारा नेक्स्ट टॉपिक है what are interior and exterior points of a triangle. The part of the plane enclosed by triangle ABC is called the interior of triangle ABC. हमने यहाँ एक triangle बनाया है ABC. इसके अंदर का जो भी पॉइंट्स है, the part of the plane enclosed by this triangle is the interior point of ABC. And triangle ABC is the boundary, यानी जो तीन लाइंस है, any point lying on the boundary, like the, on these lines, will be known as that they are lying on the boundary of the triangle.
नेक्स्ट है exterior points. The part of the plane not enclosed by triangle ABC is called the exterior of triangle ABC. अब आइए कुछ पॉइंट्स लेते हैं different parts of this triangle में और देखते हैं कि वो इंटीरियर में है, एक्सटीरियर में है या फिर बाउंड्री पर है। हमने यह एग्जाम्पल लिया है, triangle ABC बनाया है, इसमें है एक पॉइंट P है। अब point P is in the interior of triangle ABC. Point Q is also in the interior of triangle ABC, यानी कि P and Q are the interior points. R is lying on the boundary of the triangle ABC and S and T are the exterior points of the triangle ABC. तो हमने देखिए वही लिखा है, PQ are the interior points, R lies on the triangle ABC और S and T are the exterior points. Learners, हम आज इस वीडियो के एंड तक पहुंच चुके हैं। हम एक दूसरा वीडियो भी ला रहे हैं जिसमें हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ triangles के बारे में जानेंगे, जैसे कि equilateral triangle, scalene triangle, isosceles triangle, acute triangles. तो उस वीडियो के इंतज़ार में आप रहिएगा, हम ज़रूर जल्दी ही उस वीडियो को शेयर करेंगे आपके साथ। लर्नर्स, अगर आज का हमारा यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। हमारे चैनल Maths Tube Learning को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि मैथ्स के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड हमारे सारे वीडियोस की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thank you for watching. Bye.